हेलो हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। और कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम ये कपड़े में से दो आइडिया बनाएँगे, गर्मी में बहुत ही काम आने वाले। देखिए, ये चिकनकारी का कपड़ा है, कॉटन का है, जिसके ऊपर मैंने प्रांसी का टी शर्ट रख लिया है। देखिए, बड़ा बड़ा हमें कट करना है, टू फिंगर जितना ऐसे मार्क कीजिए। देखिए, आर्मोल पे हमने मार्क किया और साइड में हमने टू फिंगर जितना बड़ा रखा है, क्योंकि ये टी शर्ट है ना वो स्ट्रेचेबल है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा बड़ा कट करेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको इससे भी बड़ा करना है, आपका कप छोटा हो गया है, तो आप इसे और भी बड़ा अपने नाप के हिसाब से कर सकती हैं। ऐसे टी शर्ट को सिर्फ रख दीजिए और इससे छोटा बड़ा ऐसे कर सकती हैं। देखिए, यहाँ पे हमने कट कर लिया है। और अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए हम नेक का मार्क लगाएंगे आगे का। अब हम आगे और पीछे दोनों साइड एक ही नाप का रखेंगे, क्योंकि ये स्ट्रेचेबल नहीं है तो अच्छे से आगे पीछे रहेगा तो अच्छा है। अगर आप बटन लगाते हो या फिर जिप लगाते हो तो कोई बात नहीं, आप पीछे का छोटा रख सकते हो। अब देखिए, मैं इसी के नाप से अस्तर कट किया है और stitch करके आपको जोड़ लेना है दोनों पार्ट में। देखिए, इस तरीके से आपको जोड़ते जाना है और इसको उल्टा रखना है। देखिए, यहाँ नेक पे stitch करना है, यहाँ पे stitch करना है और जो एक्स्ट्रा है वो कट कर लीजिएगा। यहाँ पे नेक पे भी कट कर ले और नॉचिस लगा दे, ताकि जब हम इसे सीधा करें तो अच्छी सी फिनिशिंग आ जाए। मुझे पता है आप सबको छोटे बच्चे के कपड़े बनाना बहुत ही अच्छा लगता है और आप जब कमेंट करते हो तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। आपके सपोर्ट की वजह से मैं ये सब कर पाती हूँ। अब हम शोल्डर को जोड़ देंगे। देखिए, सीधा कर लिया नोचिस लगाने के बाद और अब हम शोल्डर को जोड़ लेंगे। अब हम साइड में यहाँ पे जोड़ लेंगे। ऐसे करने से क्या होता है, कम मेहनत पड़ती है। जैसे हम क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग लगाएंगे तो वो मेहनत कम पड़ जाएगी ऐसे प्लेट पलटने से। तो ये टॉप बनकर रेडी हो गया। अब बचा हुआ कपड़ा था तो मैंने क्या किया, इसे सेंटर से ऐसे कट कर लिया है। देखिए, और ये देखिए दो बॉर्डर बन गए हैं। तो इसकी लंबाई मैं आपको बता देती हूँ। इसकी लंबाई है थर्टी इंचज़, चौड़ाई है टेन इंचज़। और इसे ना आप नीचे से देखिए, ये छोटा है, कपड़ा कम लग रहा था तो मैंने ये लेस यहाँ पे अटैच कर दी। ऐसे आप बड़ा भी बना सकते हो। देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको अटैच करते जाना है। तो ये लेस का बॉर्डर अटैच किया, फिर दोनों को यहाँ पे आपको जोड़ लेना है दोनों साइड में।
तो यहाँ पे हमने दोनों को जोड़ने के बाद ये देखिए, अब हम इसे ना ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से ऊपर से टू फिंगर जितना आप फोल्ड कीजिए और पूरे राउंड में आपको फोल्ड करना है, थोड़ा सा खुला जोड़ना है। ये देखिए पूरे में, और यहाँ पे इलास्टिक इलास्टिक आपके बेबी का जो भी नाप है उसे वन इंचेस कम कट करें। मैंने यहाँ पे ट्वेंटी इंचेस लिए और इस तरीके से यहाँ पे खुला है, वहाँ से अंदर डालिए और ऐसे खींचते जाइए। और दूसरी साइड देखिए हमने इसे खींच लिया और इसे अब जोड़ लीजिए यहाँ पे। तो ये इजी तरीका है इलास्टिक लगाने का। इलास्टिक लगाने का अलग अलग तरीके होते हैं, तो ये सबसे इजी तरीका है। तो दो यहाँ पे झटपट से हमारी स्कर्ट बनकर रेडी हो गई और टॉप भी हमारा बन गया है। अब ये खुला जो पार्ट है उसे भी हम बंद कर लेंगे और आप चाहें तो यहाँ पे सेंटर में देखिए इस तरीके से पहले बंद कीजिए, फिर सेंटर में अगर आप चाहें तो इसे खींचते हुए पहले stitch कर सकते हैं। तो ये देखिए दोनों टॉप कितने प्यारे लग रहे हैं। तो आपको अच्छे लगे हो तो ज़रूर से बताना। ऐसे आइडिया के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।